हेलो दोस्तों, welcome to Decode Indian. I hope आप सभी अच्छे हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम October मंथ के बैंकिंग एंड Financial Awareness को देखने वाले हैं। ये हमारा पार्ट टू है। पार्ट वन में ऑलरेडी हमने October मंथ के कुछ banking and finance related news को डिस्कस कर लिया है बहुत ही डिटेल वे में। तो जो रिमेनिंग न्यूज़ है October मंथ का बैंकिंग एंड फाइनेंस से रिलेटेड, उसको हम आज के इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी डिले के। अगर आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर का पीडीएफ चाहिए होगा तो वो भी आपको मिल जाएगा। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से जाकर के आप इस लेक्चर का और आने वाला जितना भी लेक्चर है उसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो सबसे पहला न्यूज़ है, ये न्यूज़ ICICI Bank को लेकर के है। ICICI Bank ने PhonePe के साथ पार्टनरशिप किया है ताकि ये अपने कस्टमर्स को UPI ट्रांजैक्शंस के लिए instant credit ऑफर कर सके, instant credit फैसिलिटी ऑफर कर सके। ओके, तो इस पूरे न्यूज़ को समझने से पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड समझना जरूरी है। देखिए, आपको पता होगा कि पिछले साल ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने प्री सैंक्शन क्रेडिट लाइंस को अलाउ कर दिया था थ्रू UPI. आरबीआई ने क्या बोला था कि अगर आपके पास प्री सैंक्शन क्रेडिट लाइन है, अगर आपको बैंक ने pre sanction credit line issue किया है तो आप उसका इस्तेमाल करके UPI ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये क्रेडिट लाइन क्या होता है, तो ये सिमिलर होता है क्रेडिट कार्ड के जैसे, बस डिफरेंस इतना होता है कि क्रेडिट कार्ड में आपको एक फिजिकल कार्ड दिया जाता है जिसको आपको कैरी करके रखना होता है, राइट। लेकिन क्रेडिट लाइन में ऐसा कुछ नहीं होता है। क्रेडिट लाइन में भी एक लिमिट रहता है और इस लिमिट तक जब जब आपको पैसों का जरूरत है आप पैसे विड्रॉ कर सकते हैं, उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और जितना पैसे आप उस लिमिट के अंदर में विड्रॉ करेंगे सिर्फ आपको उसके ऊपर ही इंटरेस्ट पे करना होगा। सपोज कि बैंक ने आपको एक लाख रुपए का क्रेडिट लाइन इशू किया है और आपने कभी दस हज़ार रुपये निकाला, कभी आपने बीस हज़ार रुपये निकाला, टोटल मान लीजिए कि आपने फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ विड्रॉ किया और उसको आपने खर्च किया, तो यहाँ पे सिर्फ उस फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के ऊपर ही आपको इंटरेस्ट पे करना होगा। समझ में आ गया? तो ये होता है क्रेडिट लाइन। तो पिछले साल आरबीआई ने क्या किया था, आरबीआई ने UPI सिस्टम के स्कोप को बढ़ाते हुए बैंक के द्वारा जो प्री सैंक्शन यानी कि जो pre approved credit line issue किया जाता है ना, उसको भी इस सिस्टम के अंदर शामिल कर दिया था। तो अगर आपके पास प्री सैंक्शन क्रेडिट लाइन है, आपको बैंक ने pre approved credit line issue किया है, तो आप उसका इस्तेमाल करके UPI ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। ओके, तो ये फैसला लिया गया था। अब यहाँ पे इसी दिशा में आगे बढ़ते हुए जो ICICI Bank है उसने यहाँ पे PhonePe के साथ पार्टनरशिप किया है। किस लिए यहाँ पे PhonePe के साथ पार्टनरशिप किया है? तो ICICI Bank का जो प्री अप्रूव्ड कस्टमर्स है, यानी कि जिसको कि पहले से अप्रूव किया गया है क्रेडिट लाइन के लिए, तो यहाँ पे वैसे कस्टमर्स को instant credit offer करने के लिए UPI ट्रांजैक्शंस के लिए थ्रू PhonePe app यहाँ पे ये पार्टनरशिप हुआ है। तो मान लीजिए कि आप ICICI Bank के कस्टमर हैं और आपके पास ICICI Bank के द्वारा इशूड एक टेन थाउजेंड रुपीज़ का credit line है, तो यहाँ पे आप PhonePe ऐप का इस्तेमाल करके दस हज़ार रुपये तक के लिमिट में आप UPI ट्रांजेक्शन्स कर सकते हैं। सपोज कि आपके बैंक अकाउंट में पैसा नहीं है और आपको कहीं पे कुछ खरीदना है, कोई आपको ट्रांजेक्शन करना है, तो आप यहाँ पे इस credit line का इस्तेमाल करके ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। समझ में आया? तो यहाँ पे क्या किया गया है, ICICI Bank ने PhonePe के साथ पार्टनरशिप किया है। किस लिए ये पार्टनरशिप किया है? तो इस पार्टनरशिप के तहत ICICI Bank का जो प्री अप्रूव्ड कस्टमर्स है, जिसको कि पहले से ICICI Bank ने अप्रूव किया हुआ credit line के लिए, तो उसको यहाँ पे UPI ट्रांजैक्शंस के लिए instant credit प्रोवाइड किया जाएगा PhonePe ऐप के थ्रू। समझ में आ गया? और यहाँ पे देखिए ये जो पूरा पार्टनरशिप है ना, इस पार्टनरशिप से मिलियंस ऑफ जो प्री अप्रूव्ड कस्टमर्स है ICICI Bank का, जिसको कि पहले से अप्रूव किया गया credit line के लिए, वो यहाँ पे short term credit line को इंस्टेंटली एक्टिवेट कर सकता है PhonePe ऐप के ऊपर, और फिर इसका इस्तेमाल करके वो UPI ट्रांजेक्शन्स कर सकता है बिना किसी दिक्कत के, एक secure manner में। समझ में आया? तो ये पूरा यहाँ पे फैसला लिया गया है। ओके, आगे देखते हैं और क्या डिटेल्स हैं। तो यहाँ पे देखिए ICICI Bank के द्वारा ये जो credit line ऑफर किया जाएगा UPI ट्रांजेक्शन्स के लिए, तो ICICI Bank यहाँ पे मैक्सिमम दो लाख रुपए तक का ही credit line ऑफर कर सकता है UPI ट्रांजेक्शन्स के लिए। और इस लिमिट के अंदर बोरोवर के द्वारा जो भी फंड विड्रॉ किया जाएगा, इस लिमिट के अंदर वो जो भी UPI ट्रांजेक्शन्स करेगा, तो उसका रीपेमेंट उसको 45 डेज के अंदर करना होगा। ओके, तो यही यहाँ पे मेंशन है, the bank offers credit line on UPI for up to rupees two lakh with a repayment period of 45 days. Okay, आसान सा न्यूज़ था, आई होप सबको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे थोड़ा ICICI Bank के बारे में दिया गया है, तो इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर 1955 है, हेडक्वार्टर इसका मुंबई महाराष्ट्र में है, एमडी एंड सीईओ का नाम है मिस्टर संदीप बख्शी जी, और ICICI Bank का टैगलाइन क्या है, ख्याल आपका। ओके, PhonePe के बारे में बात करें तो इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर 2015 है, इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु कर्नाटका में है, और PhonePe के सीईओ का नाम है समीर निगम जी। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ को देखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो न्यूज़ है, ये news RBI deputy governor Rajeshwar Rao ji को लेकर के है। भारत सरकार ने RBI deputy governor Rajeshwar Rao ji के टेन्योर को और एक साल के लिए एक्सटेंड कर दिया है। ओके, तो जो Appointment Committee of the Cabinet है, जिसको कि प्रधानमंत्री के द्वारा हेड किया जाता है, तो इसने यहाँ पे Rajeshwar Rao के रीअपॉइंटमेंट को और एक साल के लिए अप्रूव कर दिया है। ठीक है, तो यही यहाँ पे फैसला लिया गया है। Rajeshwar Rao जी के बारे में अगर हम बात करें तो RBI Deputy Governor के तौर पे इनको October 2020 में अपॉइंट किया गया था तीन साल के पीरियड के लिए, और नवंबर 2016 में इनको RBI executive director के तौर पे प्रमोट किया गया था। ओके, तो न्यूज़ क्या था कि भारत सरकार ने RBI deputy governor Rajeshwar Rao ji के टेन्योर को और एक साल के लिए बढ़ा दिया है। ओके, अब देखिए यहाँ पे आरबीआई का बात हुआ है तो आरबीआई के ऊपर हम काफ़ी लंबा डिस्कशन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बस थोड़ा सा हम इसके बारे में बात करेंगे और जो न्यूज़ है उससे रिलेटेड जो पॉइंट है उसको हम यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं। ठीक है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को फर्स्ट अप्रैल 1935 को स्टैब्लिश किया गया था reserve bank of India act 1934 के प्रोविजंस के तहत। और रिजर्व बैंक का जो सेंट्रल ऑफिस है जहाँ पे आरबीआई के गवर्नर बैठते हैं, पॉलिसीज़ को तैयार करते हैं, तो रिजर्व बैंक का जो सेंट्रल ऑफिस है वो इनिशियली कोलकाता में था, लेकिन फिर इसको 1937 में परमानेंटली मुंबई में शिफ्ट कर दिया गया। तो ये वाला पॉइंट को मैंने इसीलिए ऐड किया है क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो रिजर्व बैंक का जो सेंट्रल ऑफिस है वो इनिशियली कोलकाता में था, फिर 1937 में इसको परमानेंटली मुंबई में शिफ्ट कर दिया गया। ओके, और इनिशियली जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है ये एक प्राइवेट बैंक था, ये प्राइवेटली ओन्ड था, लेकिन 1949 में नेशनलिज्म के बाद जो रिजर्व बैंक है वो फुल्ली ओन्ड है भारत सरकार के द्वारा। ओके, भारत सरकार इसको फुल्ली ओन करता है। अब देखिए यहाँ पे रिजर्व बैंक का जो अफेयर्स है, जो इसका कामकाज है, उसको गवर्न कौन करता है, तो इसके लिए central board of the directors है और इस बोर्ड के अंदर जो मेंबर्स को अपॉइंट किया जाता है, जो डायरेक्टर्स को अपॉइंट किया जाता है, वो भारत सरकार के द्वारा किया जाता है reserve bank of India act का जो भी प्रोविजन है उसको ध्यान में रख करके। और जो भी अपॉइंटमेंट होता है वो चार साल के पीरियड के लिए होता है। ओके ना यहाँ पे ये जो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है जो कि आरबीआई के कामकाज को गवर्न करता है, तो यहाँ पे उसके अंदर जो डायरेक्टर्स होता है ना, कुछ तो ऑफिशियल डायरेक्टर्स होता है और कुछ नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स होता है। तो जब हम बात करते हैं ऑफिशियल डायरेक्टर्स का, तो ऑफिशियल डायरेक्टर्स के अंदर देखिए कौन-कौन आते हैं। सबसे पहले तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर, इसके बाद मैक्सिमम चार Deputy Governor ऑफिशियल डायरेक्टर के अंदर आते हैं। ठीक है, नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे इनको भारत सरकार के द्वारा नॉमिनेट किया जाता है। तो दस डायरेक्टर्स होते हैं अलग-अलग फील्ड से और दो भारत सरकार के अधिकारी होते हैं। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे चार directors reserve bank of India का जो लोकल बोर्ड्स है, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, न्यू दिल्ली में जो लोकेटेड है, तो चार डायरेक्टर्स इन लोकल बोर्ड्स को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है उसके अंदर ऑफिशियल डायरेक्टर्स में कौन-कौन आता है, गवर्नर आरबीआई के और चार Deputy Governor. ओके, तो ऑफिशियल डायरेक्टर्स पांच हो गया। नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर का अगर हम बात करें तो टेन डायरेक्टर्स को अलग-अलग फील्ड से नॉमिनेट किया जाता है भारत सरकार के द्वारा और दो भारत सरकार के अधिकारी होते हैं। तो यहाँ पे कितना हो गया, five, ten, five plus ten fifteen और टू सेवनटीन। ओके, और चार यहाँ पे डायरेक्टर्स होते हैं जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के लोकल बोर्ड्स को रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। तो यहाँ पे Five plus ten plus two seventeen और फोर कितना हो गया? ट्वेंटी वन। तो maximum central board of directors में कितना मेंबर हो सकता है? ट्वेंटी वन मेंबर्स हो सकता है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब देखिए, जैसा कि हमने देखा था कि सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के अंदर ऑफिशियल डायरेक्टर्स होता है और नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स होता है, राइट। और ऑफिशियल डायरेक्टर्स में हमने देखा कि टोटल पांच होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने देखा था कि गवर्नर होते हैं, तो गवर्नर यहाँ पे कौन है अभी? शक्तिकांत दास जी। शक्तिकांत दास जी को 2018 में अपॉइंट किया गया था तीन साल के पीरियड के लिए। उसके बाद 2021 में इनके टेन्योर को और तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया था। अब इनका टेन्योर खत्म होने वाला है दिसंबर 2024 में, और अब देखना है कि इनके टेन्योर को बढ़ाया जाता है या फिर किसी नए व्यक्ति को अपॉइंट किया जाता है, ओके। और यहाँ पे चार Deputy Governors में कौन-कौन है? M D Patra, M Rajeshwar Rao, T Ravishankar और स्वामीनाथन जी, ठीक है। तो ये पूरा न्यूज़ था। और न्यूज़, मेन न्यूज़ क्या था कि यहाँ पे ये जो एम Rajeshwar Rao जी है, इनके टेन्योर को भारत सरकार ने और एक साल के लिए एक्सटेंड कर दिया है, ठीक है। ये पूरा न्यूज़ था। आई होप आपको ये वाला न्यूज़ भी समझ में आ गया होगा, इजी था। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे न्यूज़ को देखते हैं। यहाँ पे जो हमारे पास न्यूज़ है, ये न्यूज़ HDFC Bank को लेकर के है। देखिए, जब हम किसी कंपनी के शेयर्स को बाय करते हैं तो हम बोलते हैं कि हमने उस कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्ट किया है, राइट। अब इसके ऑपोजिट आपके पास किसी कंपनी का शेयर्स है और आप उसको सेल कर रहे हैं किसी दूसरे एंटिटी को या फिर किसी दूसरे इंडिविजुअल को, तो इसको डाइवेस्ट बोलते हैं या फिर डाइवेस्टमेंट बोलते हैं। तो यहाँ पे HDFC Bank, HDFC Bank का जो सब्सिडरी है HDFC Edu, जिसका, अ, पूरा नाम है HDFC Education and Development Services, तो HDFC Bank यहाँ पे अपने सब्सिडरी HDFC Edu के अंदर इसका जो इंटायर 100% स्टेक है उसको सेल करने वाला है 192 करोड़ रुपीस में। तो ये पूरा न्यूज़ है, ओके। HDFC Bank का जो बोर्ड है, HDFC Bank का बोर्ड ने अप्रूव कर दिया है कि HDFC Bank अपने subsidiary HDFC Education and Development Services के अंदर इसका जो इंटायर 100% स्टेक है उसको ये सेल करेगा वमा सुंदरी इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड को। और कितने में सेल करेगा? तो 192 करोड़ रुपीस में सेल करेगा, ओके। और ये ऑल कैश डील होगा। मतलब जाहिर सा बात है कि HDFC Bank का जो इंटायर 100% स्टेक है HDFC Education and Development Services के अंदर, इसको ये सेल करेगा वमा सुंदरी इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड को, तो बदले में तो ये कुछ लेगा, राइट। तो यहाँ पे बदले में ये क्या लेगा? कैश लेगा, ओके। और यहाँ पे किस तरीके से ये डाइवेस्टमेंट होगा, तो जो HDFC Bank है वो HDFC Edu के अंदर इसका जो 91% स्टेक है उसको ये 31 October या फिर उससे पहले सेल कर देगा, और जो रिमेनिंग 9% स्टेक है उसको ये 30 जून या फिर, अ, 30 जून 2025 से पहले इसको ये सेल कर देगा, ओके। तो इस तरीके से यहाँ पे HDFC Bank का जो इंटायर 100% स्टेक है HDFC Edu के अंदर उसको ये सेल करेगा 192 करोड़ रुपीस में।
वमा सुंदरी इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड को। समझ में आ गया? अब देखिए यहाँ पे आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आना चाहिए कि HDFC Bank ऐसा क्यों करेगा, इसके पीछे रीजन क्या है। तो आपको पता होगा कि पिछले साल ही HDFC लिमिटेड का HDFC Bank के अंदर मर्जर हो गया था और ये मर्जर फर्स्ट जुलाई 2023 से इफेक्टिव भी हो गया था। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने HDFC Bank को बोला था कि HDFC Bank का HDFC Edu के अंदर जो भी इन्वेस्टमेंट है उसको ये जो भी इसका स्टेक है उसको ये दो साल के अंदर, मर्जर के दो साल के अंदर उसको ये सेल कर दे। तो यहाँ पे उसी दिशा में आगे बढ़ते हुए HDFC Bank ने बोला है कि वो उसका इंटायर हंड्रेड परसेंट जो स्टेक है HDFC Edu के अंदर उसको वो सेल कर देगा 192 करोड़ रुपीस में वमा सुंदरी इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड को। ठीक है, समझ में आ गया ना। यहाँ पे HDFC Bank के बारे में अगर हम बात करें तो इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर 1994 है। इसका हेडक्वार्टर आपको मुंबई महाराष्ट्र में मिलेगा। HDFC Bank के MD and CEO का नाम है शशिधर जगदीशन जी और HDFC Bank का टैगलाइन है we understand your world. Okay, now HDFC education के बारे में अगर हम बात करें तो HDFC एजुकेशन क्या करता है? Schools, higher education, vocational education, training, supplemental education, इन सब से जुड़ा हुआ सर्विसेज ये प्रोवाइड करता है। जैसे आपका हायर एजुकेशन के लिए लोन्स हो गया, ये सब ये प्रोवाइड करता है। स्कूल मैनेजमेंट, इंप्रूवमेंट सर्विसेज, ये सारा सर्विसेज ये प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो यहाँ पे जब HDFC Bank HDFC Edu के अंदर इसका जो इंटायर हंड्रेड परसेंट स्टेक है उसको वो सेल कर देगा, तो उसके बाद फिर HDFC Edu HDFC Bank का सब्सिडरी नहीं कहलाएगा। ओके, समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ को देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास जो न्यूज़ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और इसको समझाने में थोड़ा सा समय लग सकता है। ओके, तो देखते हैं क्या है न्यूज़। देखिए यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, जो कि हमारे देश का सेंट्रल बैंक है, और मालदीव के central bank Maldives monetary authority ने 400 मिलियन डॉलर का यहाँ पे करेंसी स्वैप एग्रीमेंट साइन किया है। ओके, तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि आरबीआई और मालदीव मॉनेटरी अथॉरिटी के द्वारा ये जो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट साइन किया गया है ये कितने रुपए का साइन किया गया है, तो 400 मिलियन डॉलर का करेंसी स्वैप एग्रीमेंट साइन हुआ है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और मालदीव्स मॉनेटरी अथॉरिटी के द्वारा। ओके ना, यहाँ पे सबसे पहले इस पूरे न्यूज़ को समझने से पहले, और आप अक्सर देखते होंगे करेंसी स्वैप एग्रीमेंट को लेकर के न्यूज़ रहता है, तो एग्जैक्टली ये करेंसी स्वैप एग्रीमेंट होता क्या है उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं, फिर हम इस न्यूज़ को पढ़ेंगे। ओके, करेंसी स्वैप एग्रीमेंट अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया तो फिर ये, ये न्यूज़ कुछ भी नहीं है, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। और आगे कभी भी आप करेंसी स्वैप एग्रीमेंट से जुड़ा हुआ कोई न्यूज़ देखेंगे तो आपको वो भी समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये जो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट है, सबसे पहले यहाँ पे जो ये एक वर्ड है स्वैप, स्वैप का क्या मतलब होता है? स्वैप का मतलब होता है एक्सचेंज, मतलब कि किसी एक चीज के बदले में एक चीज लिया जा रहा है। ओके, तो यहाँ पे जो करेंसी स्वैप होता है ना दो देशों के बीच में, तो ये एक ऐसा एग्रीमेंट होता है, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें करेंसीज को, दो करेंसीज को एक्सचेंज किया जाता है pre determined terms and conditions के साथ। अब ये pre determined terms and conditions क्या होता है, मतलब कि कितने अमाउंट ऑफ करेंसी को एक्सचेंज करना है ये पहले से तय रहता है, किस एक्सचेंज रेट के ऊपर तय करना है, वन डॉलर इक्वल टू इतना यूरो या वन डॉलर इक्वल टू इतना इंडियन रुपीज़, तो किस एक्सचेंज रेट के साथ करना है ये पहले से तय रहता है। जो एक्सचेंज का ड्यूरेशन होगा वो कितना होगा ये पहले से तय रहता है। तो करेंसी स्वैप जो होता है दो देशों के बीच में, ये एक ऐसा एग्रीमेंट होता है, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें करेंसीज को एक्सचेंज किया जाता है प्री डिटरमाइंड टर्म्स और कंडीशंस के साथ। तो अलग-अलग जो सेंट्रल बैंक्स है, जो गवर्नमेंट है, वो अपना short term foreign currency liquidity requirement को पूरा करने के लिए करेंसी स्वैप में एंटर करता है। उसको जो इमीडिएट फॉरेन करेंसी चाहिए होता है अलग-अलग रीजन के लिए, ट्रेड फैसिलिटेट करने के लिए, इंपोर्ट के लिए उसको पैसा देना होता है, करेंसी रिजर्व को मेंटेन करने के लिए, तो अलग-अलग रीजन के लिए उसको इमीडिएट शॉर्ट टर्म के लिए जो फॉरेन करेंसी चाहिए होता है उसको पूरा करने के लिए यहाँ पे अलग-अलग देश का जो सेंट्रल बैंक्स है, जो गवर्नमेंट है, उसके द्वारा करेंसी स्वैप में एंटर किया जाता है। या फिर जो उसका फॉरेन करेंसी होता है वो एडिकेट मात्रा में रहे उसको इंश्योर करने के लिए, ताकि बैलेंस ऑफ पेमेंट जैसा क्राइसिस ना आए, इसके लिए सेंट्रल बैंक्स और गवर्नमेंट के द्वारा जो करेंसी स्वैप्स होता है उसमें एंटर किया जाता है। नाउ यहाँ पे एक टर्म आया है बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस, तो ये क्या है? देखिए, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस एक ऐसा सिचुएशन होता है जब किसी देश के पास पैसा नहीं होता है इंटरनेशनल ट्रेड के लिए, उसको इंपोर्ट करना है। अब वो इंपोर्ट करेगा तो उसके लिए जो पेमेंट करेगा वो अपनी करेंसी में तो नहीं कर सकता ना, दूसरे देश से कर रहा है, तो वो देश अगर उसके देश की करेंसी को एक्सेप्ट नहीं करता है तो इसीलिए यहाँ पे उसको जो इंपोर्ट के लिए पैसा है वो फॉरेन करेंसी में देना पड़ेगा, तो उसके पास फॉरेन करेंसी तो रहना चाहिए ना, उसका जो डेट ऑब्लिगेशन है उसको पूरा करने के लिए उसके पास फॉरेन करेंसी रहना चाहिए। तो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस एक ऐसा सिचुएशन आता है जब किसी देश के पास इनफ फॉरेन करेंसी नहीं होता है इन सब चीज़ों के लिए, इंपोर्ट का पेमेंट करने के लिए, डेट ऑब्लिगेशन को पूरा करने के लिए। जैसे कि भारत में भी payment, balance of payment crisis 1991 में आया था, तो यहाँ पे फॉरेन करेंसी एडिकेट रहे इस बात को इंश्योर करने के लिए, ताकि जो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है वो ना आए, जो सेंट्रल बैंक्स है, गवर्नमेंट्स है, उसके द्वारा करेंसी स्वैप में एंटर किया जाता है। ओके, और यहाँ पे देखिए ये जो पूरा स्वैप ऑपरेशन होता है ना, इसमें किसी भी तरह का एक्सचेंज रेट या दूसरा मार्केट रिस्क का खतरा नहीं रहता है, क्योंकि होता क्या है यहाँ पे एक्सचेंज रेट तो पहले से तय रहता है, तो अगर आगे चल करके एक्सचेंज रेट चेंज भी होता है तो किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं होता है, जो पूरा ट्रांजेक्शन रहता है उसके ऊपर किसी भी प्रकार का प्रभाव नहीं आता है। ओके, तो ये क्या होता है, ये पूरा होता है करेंसी स्वैप एग्रीमेंट। देखिए यहाँ पे अगर मैं आपको एकदम लेमैन लैंग्वेज में अगर मैं आपको समझाऊं तो बिजनेस स्टैंडर्ड का एक आर्टिकल है, उसमें एक एग्जाम्पल से बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है कि करेंसी स्वैप एग्रीमेंट क्या होता है।
जैसे कि मान लीजिए भारत है, भारत ने यहाँ पे फाइव मिलियन डॉलर का एक करेंसी स्वैप एग्रीमेंट नेपाल के साथ साइन किया है। तो यहाँ पे क्या होगा ना, इस एग्रीमेंट में इंडिया यहाँ पे नेपाल को लोन प्रोवाइड करेगा फॉरेन करेंसी में, यूएस डॉलर में ये नेपाल को लोन प्रोवाइड करेगा और फिर जब इस लोन का रीपेमेंट होगा ना तो वो इंडियन रुपीज में होगा। अब क्योंकि ये लोन है तो इसके ऊपर कुछ इंटरेस्ट रेट भी होगा, तो यहाँ पे नेपाल एक सर्टेन पीरियड के बाद भारत को वो पैसा लौटाएगा, इंडियन रुपीज में लौटाएगा और एक फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट के साथ लौटाएगा। तो ये पूरा होता है करेंसी स्वैप एग्रीमेंट। ओके, तो कोई ऐसा देश है जो कि फॉरेन रिजर्व क्राइसिस से गुजर रहा है, तो उसके लिए ये जो पूरा करेंसी स्वैप एग्रीमेंट है ना, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो फॉरेन करेंसी है, यूएस डॉलर, यूरो, तो ये सब कम इंटरेस्ट रेट के ऊपर उसको मिल जाता है। ठीक है, समझ में आ गया? आई होप आपको एक ओवरऑल आइडिया आ गया होगा कि ये जो पूरा करेंसी स्वैप एग्रीमेंट होता है ये होता क्या है। अब हम आते हैं अपने न्यूज़ के ऊपर। आई होप अब आपको न्यूज़ अच्छे से समझ में आ जाएगा। ओके, तो देखिए यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और मालदीव का जो सेंट्रल बैंक है, मालदीव मॉनेटरी अथॉरिटी, उसके द्वारा 400 मिलियन डॉलर का करेंसी स्वैप एग्रीमेंट साइन किया गया है। अब यहाँ पे ये जो एग्रीमेंट साइन हुआ है, ये agreement SAARC currency swap framework 2024 से जो 2027 के लिए है उसके तहत साइन हुआ है। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा सा रुके हम इसको देख लेते हैं कि ये SAARC currency swap framework for 2024 to 2027 क्या है। वापस से फिर हम इस न्यूज़ के ऊपर आएंगे। ओके, ज़्यादा समय नहीं लगेगा, थोड़ा सा हम इसको देख लेते हैं। ओके, देखिए यहाँ पे कुछ दिनों पहले ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क को अनाउंस किया गया था 2024 से 2027 के लिए। याद रखिएगा कि सबसे पहली बार इस तरह का जो फैसिलिटी है वो नवंबर 2012 में इंट्रोड्यूस किया गया था। अब यहाँ पे आरबीआई ने जो ये रिवाइज्ड फ्रेमवर्क अनाउंस किया है करेंसी स्वैप अरेंजमेंट के ऊपर, तो ये कैसे कंट्रीज के लिए है? जो South Asian Association of Regional Cooperation के अंदर कंट्रीज आता है, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, तो वैसे देश के लिए। और कितने पीरियड के लिए है? तो 2024 से 2027 के लिए। ओके, अब देखिए इस फ्रेमवर्क के तहत ना, ये जो 2024 से 2027 के लिए फ्रेमवर्क है, तो इस फ्रेमवर्क के तहत एक separate Indian rupee swap window को इंट्रोड्यूस किया गया है। मतलब कि अगर कोई देश है, अगर कोई सार्क मेंबर कंट्री है, तो वो अगर चाहे तो वो अपनी करेंसीज को एक्सचेंज कर सकता है इंडियन रुपी में। ओके, तो यहाँ पे 2024 से 2027 के लिए ये जो फ्रेमवर्क को इंट्रोड्यूस किया गया है, तो इसके तहत एक separate Indian rupee swap window को इंट्रोड्यूस किया गया है। और इस तरह के सपोर्ट के लिए जो टोटल फंड सरकार ने एलोकेट किया है वो कितना है? 250 बिलियन रुपीस। ओके, पच्चीस हजार करोड़ रुपए।
और जैसा कि हमने बात किया कि इस तरह का फैसिलिटी सबसे पहले 2012 में अनाउंस किया गया था, तो यहाँ पे जिस तरीके से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो यूएस डॉलर है, यूरो है, उसमें स्वैप अरेंजमेंट ऑफर करता था separate dollar euro swap window के तहत, तो वो कंटिन्यू रहेगा ऐसे ही, ओके। और यहाँ पे separate dollar euro swap window के लिए जो फंड एलोकेट किया गया वो कितना है, टू बिलियन डॉलर, ओके। तो ये पूरा क्या था, ये पूरा था जो अभी आरबीआई ने अनाउंस किया था सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क 2024 से 2027 के लिए, ठीक है। तो ये सिंपली क्या है, ये सिंपली रिवाइज्ड फ्रेमवर्क है करेंसी स्वैप अरेंजमेंट के ऊपर। और इसके तहत क्या हुआ है, एक separate Indian rupee swap window को इंट्रोड्यूस किया गया है। तो जो भी सार्क मेंबर कंट्रीज है वो अगर चाहे तो वो अपने करेंसीज को इंडियन रुपीज के लिए एक्सचेंज कर सकता है इस विंडो के तहत, ओके। ना यहाँ पे न्यूज के ऊपर आते हैं। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने और मालदीव मॉनेटरी अथॉरिटी ने करेंसी स्वैप अरेंजमेंट को साइन किया सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क जो 2024 से 2027 के लिए है उसके तहत। और यहाँ पे ये जो पूरा एग्रीमेंट साइन हुआ था वो कहाँ पे हुआ था, न्यू दिल्ली में ये एग्रीमेंट साइन हुआ था। और इस एग्रीमेंट के तहत भारत सरकार जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया मालदीव को अप टू 400 मिलियन डॉलर तक का जो फाइनेंशियल सपोर्ट है वो प्रोवाइड करेगा US dollar euro swap window के तहत, और 30 बिलियन रुपीस का जो फाइनेंशियल सपोर्ट है वो इंडियन रुपीस स्वैप विंडो के तहत ऑफर करेगा, ठीक है, समझ में आया। तो ये एग्रीमेंट न्यू दिल्ली में साइन हुआ था और इसके तहत अप टू 400 मिलियन डॉलर तक का जो फाइनेंसिंग सपोर्ट है वो मालदीव को प्रोवाइड किया जाएगा US dollar euro swap window के तहत, और 30 बिलियन रुपीस का जो फाइनेंसिंग सपोर्ट है वो अभी अभी जो इंट्रोड्यूस किया गया है इंडियन रुपीस स्वैप विंडो उसके तहत प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। और देखिए ये जो पूरा अरेंजमेंट है ना वो कब तक इफेक्टिव रहेगा, तो ये 18 जून 2027 तक इफेक्टिव रहेगा, ओके। मतलब कि मालदीव्स के द्वारा ये जो फैसिलिटी है इसका इस्तेमाल 18 जून 2027 तक किया जा सकता है, ओके। तो सिंपली न्यूज़ क्या था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने और मालदीव मॉनेटरी अथॉरिटी ने 400 मिलियन डॉलर का करेंसी स्वैप एग्रीमेंट साइन किया है सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क जो 2024 से 2027 के लिए उसके तहत, ओके। समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ को देखते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास जो न्यूज़ है इसमें क्या बोला जा रहा है, एक्सिस बैंक ने अमिताभ चौधरी को as a MD and CEO के तौर पे रीअपॉइंट किया है और तीन साल के लिए, और इनके रीअपॉइंटमेंट को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अप्रूव कर दिया है, ओके। तो यही पूरा न्यूज़ है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अमिताभ चौधरी के रीअपॉइंटमेंट को अप्रूव कर दिया है एक्सिस बैंक के एमडी एंड सीईओ के तौर पे। और इनको और कितने समय के लिए रीअपॉइंट किया गया है, किया है गया है इनको, तो और तीन साल के लिए इनको रीअपॉइंट किया गया है, ओके।
और इनका जो ये रीअपॉइंटमेंट का टेन्योर है वो कब से शुरू हो जाएगा? तो फर्स्ट जनवरी 2025 से इनका ये टेन्योर शुरू हो जाएगा। और कब तक रहेगा? तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2027 तक रहेगा। ओके, समझ में आ गया? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अमिताभ चौधरी के रीअपॉइंटमेंट को अप्रूव कर दिया है एक्सिस बैंक के एमडी एंड सीईओ के तौर पे। ओके, और इनको और तीन साल के लिए अपॉइंट किया गया है इस पोस्ट के ऊपर। समझ में आ गया? बस यही सिंपल सा न्यूज़ था। एक्सिस बैंक के बारे में बात करें तो इसको 1993 में एस्टेब्लिश किया गया था। एक्सिस बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है। एक्सिस बैंक के एमडी एंड सीईओ का नाम है अमिताभ चौधरी जी, ये तो आपको याद ही रहेगा। और तीन साल के लिए इनको रीअपॉइंट किया गया है इस पोस्ट के ऊपर। और एक्सिस बैंक का टैगलाइन क्या है? बढ़ती का नाम जिंदगी। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ को देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास जो न्यूज़ है ये न्यूज़ mudra loan limit को लेकर के है। आपको पता होगा कि बजट के अंदर सरकार ने अनाउंस किया था, सरकार ने मुद्रा लोन का जो लिमिट है उसको 10 लाख रुपए से बढ़ा करके 20 लाख रुपीस कर दिया था, राइट। तो यहाँ पे इसी दिशा में आगे बढ़ते हुए सरकार ने यहाँ पे फाइनली mudra loan limit को डबल कर दिया है। तो पहले क्या था, पहले मैक्सिमम 10 लाख रुपए का ही जो मुद्रा लोन है वो अवेल किया जा सकता था, लेकिन अब मैक्सिमम 20 लाख रुपए तक का जो मुद्रा लोन है वो अवेल किया जा सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है ये, Mudra loan limit double to rupees twenty lakh in line with budget announcement. तो इसको हम देखने वाले हैं। देखिए यहाँ पे ये जो लिमिट को इंक्रीज किया गया है ये सबके लिए नहीं किया गया है, तो इसको हम अच्छे से समझेंगे। लेकिन उसको समझने से पहले ये जो पूरा मुद्रा योजना है उसके ऊपर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं, तभी आपको ये पूरा न्यूज़ समझ में आएगा। ओके, तो आइए पहले देख लेते हैं। मुद्रा योजना का जो पूरा नाम है वो क्या है? प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। तो ये भारत सरकार का एक फ्लैगशिप स्कीम है, मतलब कि एक मेजर स्कीम है। इस स्कीम के तहत अफोर्डेबल रेट पे क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड किया जाता है, लोन प्रोवाइड किया जाता है माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस को। तो जो भी non corporate, non farm, non corporate का मतलब क्या है? मतलब कोई ऐसा छोटा सा कंपनी है, कोई दुकान है जो कि ऐसा कंपनी के तौर पे रजिस्टर्ड नहीं है। नॉन फार्म का क्या मतलब है कि कोई ऐसा बिजनेस जो कि फार्मिंग से, एग्रीकल्चर से रिलेटेड नहीं है। तो यहाँ पे ये जो पूरा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है इसके तहत non corporate, non farm, micro या जो स्मॉल इंटरप्राइजेस है जो कि मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेडिंग, सर्विसेज के थ्रू इनकम जनरेट करता है, तो वैसे माइक्रो या स्मॉल इंटरप्राइजेस को इस योजना के तहत लोन प्रोवाइड किया जाता है। ओके, समझ में आ गया? अब देखिए यहाँ पे ये जो मुद्रा है, मुद्रा का पूरा नाम क्या है? तो मुद्रा का यहाँ पे पूरा नाम है M for micro, U for units, D for development, R for refinance और ए फॉर एजेंसी। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट है मुद्रा का पूरा नाम, micro units development and refinance agency. Okay, now देखिए ये जो पूरा मुद्रा है ना, तो इसके नाम से आपको पता चल रहा है कि ये क्या है, एजेंसी है। तो ये एक ना रीफाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशंस है, मतलब कि ये डायरेक्टली माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स, इंडिविजुअल्स को लोन प्रोवाइड नहीं करता है। ये क्या करता है, तो ये बैंक, एनबीएफसीज, जो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस है उसको ये फंड प्रोवाइड करता है और फिर ये बैंक, एनबीएफसीज जो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस होता है, ये जो भी माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स है, इंडिविजुअल्स है, उसको लोन प्रोवाइड करता है। ओके, तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत जो मुद्रा लोन होता है वो bank, NBFC, micro finance institutions का जो ब्रांच होता है उससे अवेल किया जा सकता है। ओके, अब देखिए ये जो पूरा मुद्रा योजना है ना, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, इसको लॉन्च कब किया गया था? तो 8 अप्रैल 2015 को इसको लॉन्च किया गया था। और इस योजना के तहत ना तीन टाइप्स का मुद्रा लोन है, शिशु, किशोर और तरुण। तो शिशु कैटेगरी के अंदर पचास हजार रुपए तक का लोन प्रोवाइड किया जाता है, किशोर कैटेगरी के अंदर पचास हजार रुपए से ज्यादा का और पांच लाख रुपए तक का लोन प्रोवाइड किया जाता है। तरुण कैटेगरी के अंदर पांच लाख रुपए से ज्यादा का और दस लाख रुपए तक का लोन प्रोवाइड किया जाता है। तो ये तीन टाइप है मुद्रा लोन का। ओके, अब देखिए यहाँ पे जैसा कि आपको समझ में आ ही गया होगा कि कोई मिनिमम लोन अमाउंट नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई इंडिविजुअल है, उसका छोटा सा कुछ दुकान है, उसके लिए वो उसको एक्सपेंड करना चाहता है, उसके लिए वो मुद्रा लोन लेना चाहता है, तो उसको कम से कम बीस हज़ार या कम से कम तीस हज़ार लेना पड़ेगा, ऐसा कुछ लिमिट नहीं है। ओके, तो नो मिनिमम लोन अमाउंट है अंडर प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। लेकिन अभी तक आपको ये समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे मैक्सिमम लोन अमाउंट मेंशन है। मैक्सिमम अभी तक का हम बात कर रहे हैं, ये जो फैसला लिया गया इसके पहले तक का मैक्सिमम प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत 10 लाख रुपए तक का ही जो लोन है वो अवेल किया जा सकता था। ओके, और प्रधानमंत्री मुद्रा योजना का सबसे खास बात क्या है, वैसे तो अगर जाएगा आ, कोई व्यक्ति है वो बैंक जाएगा और वो अपने बिजनेस के लिए लोन अवेल करेगा तो चांसेस है कि उसको नहीं मिलेगा, मतलब बहुत लोगों को तो आसानी से नहीं मिलता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। अगर उसका सारा डॉक्यूमेंट वगैरह सही रहता है तो उसको लोन मिल भी सकता है, राइट। लेकिन प्रधानमंत्री मुद्रा योजना का जो सबसे बड़ा खासियत है ना वो क्या है कि यहाँ पे किसी भी तरह का प्रोसेसिंग चार्ज नहीं है, कोलेट्रल नहीं है। तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत अगर वो व्यक्ति बैंक जा करके लोन लेगा तो उसको उसके बदले में किसी भी प्रकार का कोलेट्रल कोलेट्रल नहीं देना पड़ेगा, किसी भी प्रकार का प्रोसेसिंग चार्ज उससे नहीं लिया जाएगा। ओके, और एक पॉइंट है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना को लेकर के, फर्स्ट अप्रैल 2016 से प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के अंदर अलाइड एग्रीकल्चर एक्टिविटीज को भी शामिल कर दिया गया है। जैसे कि एग्रीकल्चर हो गया, बी कीपिंग हो गया। तो अगर कोई व्यक्ति है जो कि इन सब के लिए लोन अवेल करना चाहता है, वो बी कीपिंग से जुड़ा हुआ कुछ बिजनेस शुरू करना चाहता है, तो यहाँ पे उसके लिए उसको प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत जो लोन है वो मिल सकता है। ओके, यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम देखते हैं कि अभी क्या फैसला लिया गया है।
देखिए, अभी हमने क्या देखा कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत तीन तरह का मुद्रा लोन प्रोवाइड किया जाता है, राइट? शिशु, किशोर, तरुण। शिशु कैटेगरी के अंदर पचास हजार रुपए तक का लोन प्रोवाइड किया जाता है, किशोर कैटेगरी के अंदर पचास हजार से ज़्यादा का और पाँच लाख रुपए तक का लोन प्रोवाइड किया जाता है, और तरुण कैटेगरी के अंदर पाँच लाख रुपए से ज़्यादा का और दस लाख रुपए तक का लोन प्रोवाइड किया जाता है, राइट? अब यहाँ पे भारत सरकार ने क्या किया है ना, यहाँ पे भारत सरकार ने इन तीन टाइप्स के अलावा एक नए कैटेगरी को इंट्रोड्यूस किया है जिसका नाम है तरुण प्लस कैटेगरी। और इस कैटेगरी के तहत बैंक 20 लाख रुपए तक का लोन अप्रूव कर सकता है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। तो यहाँ पे तरुण कैटेगरी के तहत तक पाँच लाख रुपए से ज़्यादा का और दस लाख रुपए तक का जो लोन है वो प्रोवाइड किया जाता था, राइट? अब यहाँ पे एक नए कैटेगरी को इंट्रोड्यूस किया गया है जिसका नाम है तरुण प्लस कैटेगरी, और इस कैटेगरी के तहत ना दस लाख रुपए से ज़्यादा का और बीस लाख रुपए तक का जो लोन है वो प्रोवाइड किया जा सकता है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। समझ में आ गया? तो यही पूरा फैसला है। अब देखिए यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है ना कि ये जो नया कैटेगरी है, तीन कैटेगरी था, शिशु, किशोर, तरुण, यहाँ पे एक नए कैटेगरी को इंट्रोड्यूस किया गया है और बोला गया है कि इस कैटेगरी के तहत दस लाख रुपए से ज़्यादा का और बीस लाख रुपए तक का जो लोन है वो प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये जो नया तरुण प्लस कैटेगरी है ना, ये सबके लिए अवेलेबल नहीं है, ये सिर्फ ऐसे एंटरप्रेन्योर्स के लिए अवेलेबल है जो कि तरुण कैटेगरी में पहले लोन ले चुका है और उसने लोन का repayment कर दिया है। तो सपोज कि कोई व्यक्ति है, उसने तरुण कैटेगरी के अंदर let's say कि छः लाख या सात लाख रुपए का लोन लिया था और उसने लोन का सक्सेसफुली repayment कर दिया, अब उसको और भी कुछ पैसा चाहिए, तो यहाँ पे वैसे एंटरप्रेन्योर्स के लिए ये जो तरुण प्लस कैटेगरी है वो अवेलेबल है। वैसा एंटरप्रेन्योर यहाँ पे तरुण प्लस कैटेगरी के तहत अप टू ट्वेंटी लाख रुपीस तक का, दस लाख रुपए से ज़्यादा और अप टू ट्वेंटी लाख रुपीस तक का जो लोन है वो अवेल कर सकता है। ओके, समझ में आ गया? तो ये पूरा न्यूज़ था। अब देखिए यहाँ पे अप टू 20 लाख रुपए तक का जो मुद्रा लोन है उसके लिए credit guarantee fund for micro units C G M F U के द्वारा गारंटी कवरेज प्रोवाइड किया जाएगा। मतलब कि अगर कोई बोरोवर है वो डिफॉल्ट करता है तो ये जो C G F M U है वो यहाँ पे बैंक के लॉसेस को कवर करेगा। तो इससे क्या होता है, ये गारंटी क्यों प्रोवाइड किया जाता है, बैंक का जो रिस्क है वो कम होगा और बैंक को इनकरेज करने के लिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोन दे माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस को बिना कोलेटरल लिए हुए। ठीक है, तो ये पूरा यहाँ पे न्यूज़ था। सरकार ने क्या फैसला किया है, सरकार ने यहाँ पे जो mudra loan limit है उसको टेन लाख रुपीस से बढ़ा करके ट्वेंटी लाख रुपीस कर दिया है। सरकार ने यहाँ पे एक नए कैटेगरी को इंट्रोड्यूस किया है जिसका नाम क्या है, तरुण प्लस कैटेगरी। और इस कैटेगरी के तहत वैसा एंटरप्रेन्योर जिसने कि तरुण कैटेगरी के अंदर लोन लिया हुआ है उसने लोन का repayment कर दिया, तो वैसा एंटरप्रेन्योर तरुण प्लस कैटेगरी के अंदर अप टू ट्वेंटी लाख रुपीस तक का जो लोन है वो अवेल कर सकता है। ओके, तो ये आज के इस लेक्चर का हमारा लास्ट न्यूज़ था जिसको हमने डिस्कस किया। I hope जितना सारा भी न्यूज़ हमने यहाँ पे डिस्कस किया है वो आपको समझ में आया होगा, आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you so much for watching. और भी कुछ कुछ न्यूज़ बचा हुआ है, मैं कोशिश करूँगी कि उसको भी एक और पार्ट में कंप्लीट कर दूँ। Thank you so much.